हेलो दोस्तों, नमस्कार। Political science लर्निंग में आप सभी का स्वागत है। हम लोग Indian Political Thought पढ़ रहे हैं, जिसके अंतर्गत आज हम लोग कौटिल्या के अर्थशास्त्र को समझने की कोशिश करेंगे। अर्थशास्त्र क्या है, उसका क्या की कंटेंट है, उनको भी हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। क्या की कॉन्सेप्ट है जिनको अर्थशास्त्र में रखा गया है कौटिल्या के द्वारा, उन सभी को भी हम लोग डिस्कस करेंगे आज की वीडियो। तो देख लेते हैं इस वीडियो का कंटेंट क्या रहेगा। सबसे पहले हम लोग जानेंगे अर्थशास्त्र क्या है, फिर उसके बाद कौटिल्या की जो सप्तांग थ्योरी है उसको भी हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। फिर कौटिल्या का दंडनीति को समझने की कोशिश करेंगे। फिर थ्योरी ऑफ मंडल है जिसको राजमंडला भी कहा जाता है, उसको समझने की कोशिश करेंगे। फिर कौटिल्या के प्रिंसिपल्स ऑफ फॉरेन पॉलिसी क्या है, उनको भी हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। दोस्तों इन वीडियोज का जो है तो डिटेल वीडियो भी आएगा, जैसे सप्तांग थ्योरी, दंडनीति कौटिल्या की राजमंडल थ्योरी और प्रिंसिपल्स ऑफ फॉरेन पॉलिसी। आज के वीडियो में हम लोग इनके बारे में संक्षेप में समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा एक वीडियो हमारा PYQ पर भी होगा, जितने भी अर्थशास्त्र के कौटिल्या के अर्थशास्त्र पे जो भी क्वेश्चन आज तक आए हैं UGC net में, उनको हम लोग कवर करेंगे। और एक हम लोग वीडियो बनाएंगे प्रैक्टिस एमसीक्यू पर, यानी जितनी भी ये थ्योरी पढ़ेंगे उन पर प्रैक्टिस एमसीक्यू बनाएंगे जो भविष्य में किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा जाएगा, तो वो भी आप लोग आसानी से सॉल्व कर सकें। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं अर्थशास्त्र क्या है। तो अर्थशास्त्र क्या है, एक मास्टर वर्क के रूप में जाना जाता है कौटिल्या का। इसके राइटर कौन है? कौटिल्या है। इंडिया के ग्रेटेस्ट स्टेट्समैन फिलोसफर के रूप में जाने जाते हैं। इसको कंपोज किया गया था लेट फोर्थ सेंचुरी बीसी में, ठीक ना। कब कंपोज किया गया था तो लगभग आप बता सकेंगे फोर्थ सेंचुरी बीसी में कंपोज किया गया था। और इसको क्लासिक माना जाता है एशियंट आर्ट ऑफ वार और गवर्नेंस का, ठीक ना। ये गुप्ता डायनेस्टी तक जो है तो इसका जो तो रिलेवेंस था उस एक गुमनाम पुस्तक के रूप में जाना गया। बाद में इसका जो रीअपियर होता है ये 1904 के रूप में रीअपियर होता है, यानी लगभग 1400 सालों तक इस ये गुमनाम रहती है पुस्तक, ठीक ना। इसके बाद ये पब्लिश होती है 1909, 1909 में इसको पब्लिश किया जाता है। इसका जो फर्स्ट इंग्लिश ट्रांसलेशन आता है वो 1950s में आता है और ये इंग्लिश ट्रांसलेशन किया गया डॉक्टर आर समाज शास्त्री के द्वारा। इसके बाद ये कई अन्य भाषाओं में भी ट्रांसलेट होती है, जैसे जर्मन हो गया, रशियन हो गया और अदर जो लैंग्वेज है उनमें, ठीक है। कौटिल्य कौन थे? कौटिल्य को चाणक्य के रूप में भी जाना जाता है, जो इनका बर्थ नेम हो सकता है, और इनको विष्णुगुप्त के रूप में भी जाना जाता है। कौटिल्य क्यों कहा जाता है? कौटिल्य इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये, ये माना जाता है कि कुटिल गोत्र में पैदा हुए होंगे, इस कारण को कौटिल्य कहा जाता है। चाणक्य इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनका जो इनके जो पिता रहे होंगे या ये जो सन है वो है चणक के सन है, या उनके पिता जो चणक हैं, इस कारण इनको चाणक्य भी कहा जाता है। और विष्णुगुप्त इनका पर्सनल नेम रहा होगा, ऐसा माना जाता है, ठीक ना। तो कौटिल्य ही जो है तो अर्थशास्त्र के लेखक हैं, ठीक ना। ऐसा जो तो मिलता है उनके जो कौटिल्य कौटिल्य की जो पुस्तक है अर्थशास्त्र, उसके फर्स्ट चैप्टर में, क्योंकि अर्थशास्त्र के लेखक कौन है इसका लेकर जो विद्वान है उनमें मत विभाजन रहा है, ठीक ना। और ये कंपोज किया गया था reign of the first Mauryan king Chandragupta Maurya के समय में इसको कंपोज किया गया था, ठीक ना।
कौटिल्य को जो तो इंडियन मैकियावेली के रूप में भी देखा जाता है, तो याद रखिएगा इंडियन मैकियावेली के रूप में कौन जाना जाता है, कौटिल्य जाना जाता है। इनकी जो अर्थशास्त्र पुस्तक है इसको नीति सार टेक्स्ट भी कहा जाता है। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी पूछा गया था कि अर्थशास्त्र को किस रूप में जाना जाता है, तो नीति शास्त्र जो टेक्स्ट है उसके रूप में देखा जाता है। अर्थशास्त्र का डेफिनेशन क्या दिया गया है कौटिल्य के बारे में, उसको देख लेते हैं। अर्था मतलब होता है साइंस और which explains means of acquiring and maintaining the wealth, यानी कि अर्थ का मतलब होता है कि किस प्रकार से जो है तो वेल्थ को, संपत्ति को एक्वायर करेंगे और उसको किस प्रकार मेंटेन करके रखेंगे। और शास्त्र का मतलब होता है ways to protect this wealth या टेरिटरी। अब कुछ भी जो एक्वायर करेंगे, चाहे वेल्थ हो या टेरिटरी हो, तो उसका, उसका किस प्रकार से प्रोटेक्शन करेंगे, किस प्रकार उसको प्रोटेक्ट करके रखेंगे, उसके बारे में बात की गई है। तो इस प्रकार अर्थशास्त्र का टोटल मतलब जो होता है वो होता है साइंस ऑफ पॉलिटी या पॉलिटिक्स भी कह, कह सकते हैं, साइंस ऑफ पॉलिटिक्स या पॉलिटी, ठीक है। इस पुस्तक की बात करें तो इस पुस्तक, पुस्तक में लगभग 6000 सूत्र हैं, ठीक ना। और इसको डिवाइड किया गया है 15 बुक में, जिसको अधिकरण के रूप में भी जाना जाता है। इसमें जो है तो 150 चैप्टर्स हैं और 180 सेक्शंस या प्रकरण के रूप में भी, सेक्शंस को प्रकरण भी कहा जाता है। इसको ट्रांसलेट किया गया था, बताया गया है कि आर समाजशास्त्री के द्वारा किया गया था 1915 में। अब ये जो फिफ्टीन बुक में इसको डिवाइड किया गया है, उन सभी बुक में क्या कंटेंट है ये भी आपको याद रहना चाहिए। तो फर्स्ट जो बुक है वो डील करता है किंग से, यानी राजा के बारे में बात की जाती है कि उसकी ट्रेनिंग कैसी होनी चाहिए। वो जो है तो जो मिनिस्टर्स को अपॉइंट करेगा या ऑफिसर्स को अपॉइंट करेगा तो वो किस प्रकार अपॉइंट करना चाहिए, डेली रूटीन क्या होना चाहिए किंग की, ठीक ना, रूलर के द्वारा, और वो अपनी सेफ्टी और सिक्योरिटी को किस प्रकार रखे, मेंटेन करेगा, उस बारे में बात की गई है बुक एक में, ठीक ना। बुक जो सेकंड है वो डिस्क्राइब करता है ड्यूटीज ऑफ द वेरियस जो एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स होते हैं स्टेट के, उनकी क्या ड्यूटी होनी चाहिए स्टेट में। और साथ ही साथ ये देता है gives a full pictures of the states activity in agriculture mining. तो स्टेट की क्या एक्टिविटी है एग्रीकल्चर में, माइनिंग में, या जो भी अदर वेलफेयर के काम हैं उसमें स्टेट किस प्रकार परफॉर्म करेगा उनको, उस बारे में बात की गई है बुक नंबर सेकंड में। बुक नंबर जो थर्ड है वो डील करता है लॉ और एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस, राज्य में न्याय का किस प्रकार होगा, कानून व्यवस्था किस प्रकार होगी, उनका क्रियान्वयन किस प्रकार होगा, उस बारे में बात की गई है बुक नंबर थर्ड थ्री में, ठीक है। बुक नंबर जो फोर है वो डील करता है सप्रेशन ऑफ द क्राइम, यानी क्राइम को किस प्रकार से समाप्त किया जाएगा, and include the sections on the detection of crime, crime का पता किस प्रकार लगाया जाएगा, control over merchant and artisan, torture and capital punishment. तो इस प्रकार किस प्रकार मर्चेंट या आर्टिजन पर कंट्रोल किया जाएगा, जो राज्य है उसमें भ्रष्टाचार ना हो, लोगों को किस प्रकार पनिश किया जाएगा, उस बारे में बात की गई है बुक नंबर फोर में। बुक नंबर जो फाइव है वो मिसलिनियस फाइव है वो मिसलिनियस कलेक्शंस ऑफ टॉपिक है, यानी कई सारे अदर जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट उन बारे में डील किया गया है बुक नंबर फाइव में, जिसमें इंक्लूड किया गया है सैलरी ऑफ ऑफिशियल्स, ठीक है ना।
बुक नंबर जो सिक्स है वो डील करता है with the constituent element of the state and theory of the foreign policy. तो स्टेट के जो एलिमेंट्स हैं, किन से स्टेट मिलके बना है ना, जो सेवन एलिमेंट्स हैं, सप्तांग जो थ्योरी है उस बारे में बात की गई है। साथ साथ फॉरेन पॉलिसी किस प्रकार है उस बारे में बात की है। बुक नंबर जो सिक्स है वो डील करता है six method of foreign policy, यानी जो सिक्स फोल्ड पॉलिसी है वो बुक नंबर सेवन में दिया हुआ है। तो six method of foreign policy कहाँ किस बुक में मेंशन है, तो बुक नंबर सेवन में। सप्तांग थ्योरी कहाँ पर मेंशन है, तो बुक नंबर सिक्स में। तो ये भी आपको मालूम रहना चाहिए, ठीक है। और साथ ही साथ इसमें दिया है how they may use in various situation. तो ये जो six foreign six fold foreign policy है, six method of foreign policy है, उनका वेरियस सिचुएशन में अलग अलग स्थिति में किस प्रकार प्रयोग किया जाएगा उस बारे में भी बुक नंबर सेवन में दिया गया है। बुक नंबर जो एट है ये कंसर्न है with the business or calamities affecting the constituent element of the state. तो जो भी क्राइसिस आती है, अगर स्टेट में कोई भी विपत्ति आती है तो किस प्रकार उनसे डील किया जाएगा और साथ ही साथ वो किस प्रकार प्रभावित करते हैं जो कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स हैं स्टेट के, यानी जो सात सात अंग हैं स्टेट के, उनको किस प्रकार प्रभावित करेगा, उनसे जो है तो बात की गई है बुक नंबर एट में उन सब के बारे में। बुक नंबर जो नाइन है कौटिल्य की, वो डील करता है प्रिपरेशन ऑफ वार से, ठीक है, युद्ध की तैयारियां किस प्रकार की जाएंगी, कि, कितने प्रकार के ट्रूप्स होने चाहिए, ठीक है ना, how they can be mobilise, इनको किस प्रकार मोबिलाइज किया जाएगा, यानी युद्ध की जो समस्त तैयारी है उस बारे में किस नंबर बुक में दिया है, बुक नंबर नाइन में। Condition for starting expedition and how to avoid danger, danger कोई भी खतरा आता है तो उसको उससे कैसे बचा जाएगा, वो सब बुक नंबर नौ में दिया गया है। बुक नंबर जो टेन है वो कंसर्न करता है fighting and describe the main battle camp. तो मेन जो युद्ध का मैदान होगा उसमें किस प्रकार से युद्ध किया जाएगा, उसमें जो टाइप ऑफ बैटल अरेज है, किस प्रकार सेना का जो तो अरे किया जाएगा, किस प्रकार संरचना होगा, संगठन होगा, उसके बारे में बात की गई है। And different mode of fighting, लड़ाई करने के, युद्ध करने के अलग अलग तरीके भी बात की गई है। ये सब बुक नंबर टेन से डील करता है, ठीक ना। बुक नंबर जो ग्यारह है इसमें एक चैप्टर है और ये डिस्क्राइब करता है how a conqueror should be tackle oligarchic governance by a group of chief instead of single king. तो जब कभी भी युद्ध किया जाए तो जो ओलिगार्किक गवर्न ग्रुप द्वारा गवर्न है उनको किस प्रकार से कंक्वर किया जाएगा या जीतना जाएगा। यानी अगर राजाओं का ग्रुप है तो एक सिंगल किंग के स्थान पे तो उनको किस प्रकार जीता जाएगा, बुक नंबर ग्यारह में दिया है। बुक नंबर जो बारह है यानी ट्वेल्व है वो डील करता है how so how a weak king when threatened by a stronger king should be strategically overpower the latter. तो अगर कोई कमजोर राजा है उस पर कोई स्ट्रॉन्गर किंग अटैक कर देता है या उसके द्वारा खतरा होता है तो किस प्रकार उससे उस पर विजय प्राप्त करेगा और किस प्रकार उससे डील करेगा, उस बारे में बात की गई है बुक नंबर ट्वेल्व में।
बुक नंबर जो थर्टीन है वो कंसर्न है with the conquest of the enemies fort by subterfuge और by fighting. It also describe how conquer territory should be ruled. तो बुक नंबर जो थर्टीन है वो डील करता है किस प्रकार एनिमीज के जो फोर्ट है या कि, किला है या उसकी टेरिटरी है किस प्रकार उसको जीता जाएगा और अगर जीत लिया जाता है तो किस प्रकार उस पर रूल किया जाएगा, किस प्रकार वहाँ शासन किया जाएगा, उस बारे में बात की गई है बुक नंबर थर्टीन में। बुक नंबर जो फोर्टीन हुआ डिस्क्राइब करता है सीक्रेट एंड ऑकल्ट प्रैक्टिसेस। तो स्टेट की जो सीक्रेट या ऑकल्ट प्रैक्टिसेस हैं उसको किस प्रकार से परफॉर्म किया जाएगा उस बारे में बात की गई है बुक नंबर फोर्टीन में। वहीं बुक नंबर जो फिफ्टीन है वो डिस्क्राइब करता है methodology and logical techniques used in work. तो वर्क जो कोई भी कार्य है उसमें किस प्रकार के मेथड्स अप्लाई किया जाएगा, कोई भी लॉजिकल जो टेक्निक है उनको किस प्रकार से यूज किया जाएगा, वो सब बारे में बात की गई है बुक नंबर फिफ्टीन में। तो ये सभी आप लोग किस बुक में क्या दिया है उसको आप लोग एक नोट्स बना सकते हैं, उसको याद करके रखिए, किसी भी एग्जाम में पूछा भी जा सकता है ये सब। इसके अलावा ये बुक जो है तो मेंशन करती है thirty four different government department of the government. तो गवर्नमेंट के कितने डिपार्टमेंट्स का मेंशन किया गया है अर्थशास्त्र में, तो थर्टी फोर डिपार्टमेंट का मेंशन किया गया है। और कितने प्रकृतिज के बारे में बात की गई है उनके मंडल थ्योरी में अर्थशास्त्र में कौटिल्य के द्वारा, तो वो सेवेंटी टू प्रकृति प्रकृतिज की बात की गई है। ये सभी जो हो तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हैं, यानी प्रीवियस ईयर में UGC NET में ये पूछा भी गया है, तो याद रखिएगा, ठीक है। अब देख लेते हैं कौटिल्य की जो सप्तांग थ्योरी है वो क्या है, वो सेवन आर्गन्स कौन कौन से, सप्तांग का मतलब ही होता है सेवन आर्गन या एलिमेंट्स जो स्टेट्स के हैं वो, ठीक है। तो सेवन एलिमेंट्स की बात की है कौटिल्य के द्वारा, कोई भी जो स्टेट्स होता है, ठीक ना। तो ये कौन कौन से हैं सेवन एलिमेंट्स, पहला है स्वामी, दूसरा है अमात्य, तीसरा होता है जनपद यानी जनता पब्लिक, ठीक ना, चौथा है दुर्ग, पांचवा है कोष, छठा है दंड और सातवां है मित्र। ये सेवन एलिमेंट्स की बात की गई है कौटिल्य के अर्थशास्त्र में, ठीक ना। ये सेम उसी तरह है जिस प्रकार मॉडर्न डेफिनेशन है स्टेट्स की। तो मॉडर्न स्टेट में चार जो तो एलिमेंट्स पाए जाते हैं। पहला है टेरिटरी होना चाहिए, दूसरा है पॉपुलेशन होनी चाहिए, तीसरा है गवर्नमेंट होनी चाहिए और चौथा है सोवरेंटी। तो ये मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स है जो मॉडर्न स्टेट है उनकी। तो ये जो होता है इक्विवेलेंट है सेम टू सेम उसी तरह जैसे स्वामी है तो ये सोवरेंटी से आप लोग, ठीक ना, जनपद है पॉपुलेशन से देख सकते हैं, अमात्य हैं तो उनको आप लोग देख सकते हैं गवर्नमेंट से, और इंटरनेशनल रिकग्निशंस भी होना चाहिए, ठीक है। तो ये सभी जो है तो मॉडर्न स्टेट्स के जो एलिमेंट्स हैं वो देखने को हमको मिलते हैं, ठीक है। Another element of modern state can be equated with मित्र या अलाइज के रूप में भी हम लोग देख सकते हैं, ठीक ना। नेक्स्ट है कौटिल्य की दंडनीति। तो कौटिल्य ने एक सिस्टमेटिक तरीके से एनालाइज किया है कि जो कॉन्सेप्ट ऑफ दंडनीति है वो किस प्रकार होने चाहिए। तो उन्होंने दंडनीति को तीन पर्सपेक्टिव से देखा है, थ्री पर्सपेक्टिव दिया है, ठीक ना। पहला है दंड को एज ए पनिशमेंट के रूप में उन्होंने देखा है, दूसरा है दंड को एज ए आर्मी के रूप में देखा है, और तीसरा दंडनीति को एज ए नॉलेज या डिस्कोर्स के रूप में भी उन्होंने डिस्क्राइब किया है या एनालाइज किया है। तो ठीक ना, दंड का मतलब क्या होता है, दंड का मतलब सिंपल होता है रॉड, एक रॉड होती है, एक डंडा होता है, ठीक ना। और नीति जो है वो रेफर करती है साइंस ऑफ कोर्शन। तो ये स्टेट्स की जो पॉलिटिकल अफेयर्स हैं उनके डील करने के जो चार मेथड होते हैं, साम, दाम, दंड, भेद, इन चार में से एक मेथड दंड है आपका, बाकी तीन मेथड साम, दाम, भेद हो गया, जिसको इंग्लिश में कह सकते हैं पीस, रिस्ट्रेंस और डिसेंसेंस, है ना। दंड जो होता है is said to be a key to social order. तो दंड क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट है सोशल ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए, ठीक ना। इसके बाद कौटिल्य जो है तो थ्योरी ऑफ मंडल भी देते हैं, जिसको राजमंडल का सिद्धांत कहा जाता है, या इसको सर्कल ऑफ द स्टेट्स भी कहा जाता है, यानी स्टेट्स का सर्कल जो बनाया है कौटिल्य ने सिस्टमेटिक तरीके से, ठीक ना। तो mandal system was a theoretical construction of the states, यानी स्टेट्स का थ्योरेटिकल कंस्ट्रक्शन है जो कौटिल्य के द्वारा दिया गया है। तो मंडल जो शब्द है इसका मतलब होता है सर्कल, मंडल का मतलब होता है सर्कल, मंडल जो है तो संस्कृत का वर्ड है, ठीक ना। It is a geographical concept of division of the king of the land of the king, जो राजा है उसके जो आसपास की भूमि है उसका जियोग्राफिकल जो डिवीजन है उसको किया गया है इस मंडल थ्योरी के द्वारा, उसके जो नेबरिंग कंट्री है, नेबरिंग जो किंगडम है उनका, ठीक ना। तो ये इस प्रकार का आप लोग मॉडर्न जो जियोपॉलिटिक्स होती है उसके रूप में आप लोग इसको समझ सकते हैं, ठीक ना, जियोपॉलिटिक्स के रूप में। It was perhaps the first theoretical work on the ancient system of the king, kingdoms and empires in intellectual history of the mankind that can be considered to be analogous the model of international relations. तो ये फर्स्ट थियोरेटिकल वर्क इसको मान सकते हैं जो इंटरनेशनल रिलेशंस से डील करती है कि जो राजा है उसका किंगडम किस प्रकार होगा या जो अदर एम्पायर्स हैं वो सभी किस प्रकार से बिहेव करेंगे, उस पर ये फर्स्ट जो है तो थियोरेटिकल बुक मानी जाती है, ठीक है। This circle of the kingdom include 12 king with the explanations of their probable type of international relations. तो इस मंडल थ्योरी में कौटिल्य ने 12 राजाओं को शामिल किया है और उनका किस प्रकार से एक दूसरे से रिलेशंस होता है उस बारे में जिक्र किया है। तो देख लेते हैं कौटिल्य के जो 12 किंगडम का कंसिस्ट है, स्टेट्स का डिवीजन है, जो सर्कल ऑफ स्टेट्स है वो किस प्रकार है। पहला होता है विगजस। विगजस एक सेंट्रल किंगडम है, ठीक ना। कोई भी एक जो सेंट्रल है वो किंगडम जो होगा, राजा होगा वो इस केंद्र में होगा। ये इसके पास डिजायर होता है वर्ल्ड कन्क्वर के, यानी विश्व जीतने की इच्छा होती है। इसके जो पहले जो सामने का पहला राजा होगा उसको अरी कहा जाता है। इसकी जो टेरिटरी है वो किंग से या विगजस से लगी हुई होती है, ठीक ना, जिसको नेचुरल एनिमी कहा जाता है। तीसरा होता है मित्र होता है। मित्र होता है जो अरी के सामने जो टेरिटरी होती है वो जो हो तो मित्र के रूप में पहचाना जाता है, ठीक ना। फिर जो मित्र के आगे की जो टेरिटरी होती है उसको अरि मित्र कहा जाता है, क्योंकि ये मित्र का जो हो तो दुश्मन होता है लेकिन अरि मित्र का मित्र होता है, इसलिए उसको अरि मित्र के रूप में देखा जाता है। चौथी नंबर जो होता है वो अरि मित्र होता है। जो पांचवा होता है वो मित्र मित्र होता है, यानी अगली जो टेरिटरी होगी वो आपकी मित्र मित्र की होगी, ठीक ना। तो जो आपका मित्र है उसका मित्र जो होगा वो मित्र मित्र कहलाएगा। और इसी प्रकार अरि मित्र का जो मित्र होगा उसको अरि मित्र मित्र कहेंगे, यानी सिक्स नंबर जो टेरिटरी होगा, अगला जो होगा यानी एनिमीज का जो एलाई होगा, एनिमी के एलाई के एलाई जो होगा उसको अरि मित्र मित्र कहेंगे, ठीक है ना। इसी प्रकार जो विगजुस है उसके जो पीछे का राजा होगा, उसके पीछे का जो पहला राजा होगा उसको पार पार्स निग्रह कहते हैं, ठीक ना। वो एनिमी के रूप में होता है, ये भी जो है तो एनिमी को होता है, लेकिन ये पीछे का राजा होता है विगजस के, ठीक ना। फिर होकर अगला होता है अकरंड। अकरंड जो है तो मित्र के रूप में होता है, ठीक ना। यानी पार्स निग्रह के जो पीछे लगी हुई टेरिटरी होगी वो हमारा मित्र, राजा का मित्र होगा, इसलिए इसको अकरंड कहा जाता है। यानी ये विगजस का अलाई होता है, मित्र होता है। और उसके जो पीछे होगा वो पार्स पार्स निग्रह सार कहा जाएगा। पार्स निग्रह सार यानी मित्र जो एनिमी है उसका एलाई, शत्रु का एलाई, ठीक ना, उसको पार्स निग्रह सार के रूप में देखा जाता है। और ये अकरंड का क्या होगा, शत्रु होगा, ठीक ना। फिर अकरंड सार, अकरंड सार होगा, ये पार्स निग्रह सार का जो तो एलाई एनिमी होगा, लेकिन जो अकरंड है उसका मित्र होगा, इसके लिए इसको अकरंड सार के रूप में भी देखा जाता है। ये एलाई होता है अकरंड का, ठीक ना। फिर एक किंगडम होती है मध्यमा। मध्यमा जो किंगडम होती है, ये जो किंग होता है विगजस होता है और जो अरी होता है यानी शत्रु होता है, इन दोनों से लगी हुई टेरिटरी जो होती है वो मध्यमा के रूप में देखी जाती है, ठीक है। ये मिडिल किंगडम किंग होता है टेरिटरी, जिसकी जो सीमा है वो विगजस से भी लगी होती है और अरी से भी लगी होती है, और ये दोनों से स्ट्रांगर होता है। इन दोनों जो राजा हैं विगजस और अरी यानी शत्रु, इन दोनों से स्ट्रांगर होता है मध्यमा। और एक तीसरा होता है उदासीन, ठीक ना। उदासीन जो राजा होता है वो सबसे शक्तिशाली होता है। उदासीन जो है तो सबसे शक्तिशाली होता है, ये न्यूट्रल होता है, ये आउटसाइड ऑफ द किंगडम होता है विगजस, अरी और मध्यमा से, ठीक है। और ये तीनों से शक्तिशाली भी होता है। तो यानी सबसे शक्तिशाली किंगडम कौन सा हो गया, उदासीन हो गया, ठीक ना। इसके अलावा कौटिल्य ने प्रिंसिपल्स ऑफ फॉरेन पॉलिसी भी दिया है। तो सिक्स मेथड बताए हैं फॉरेन पॉलिसी की, वो मेथड सिक्स कौन है? पहला है ट्रीटमेंट विथ प्लेजेस, यानी कि प्लेज दे करके ट्रीटमेंट करना किसी भी राजा के साथ, उसको कहते हैं पीस या संधि कहते हैं, संधि बना लेना, ठीक ना। अफेंसिव अफेंसिव ऑपरेशंस यानी किसी पर वार करना, युद्ध कर देना, तो उसको वार या विग्रह के रूप में भी देखा जाता है। इंडिफरेंस होना यानी कोई भी व्यवहार प्रतिक्रिया ना देना, न्यूट्रल रहना, तो उसको न्यूट्रलिटी या आशंस के रूप में देखा जाता है। तो ये याद रखिए, हिंदी और इंग्लिश दोनों नाम याद रखिएगा। मेकिंग प्रिपरेशन, युद्ध के लिए तैयारी करना, उसको मार्चिंग या याना कहा जाता है, ठीक ना। Seeking the protection of another, किसी दूसरे राजा से प्रोटेक्शन मांगना, जिसको अलायंस भी कहा जाता है, यानी दूसरे राजा से साथ संधि बनाना या संसारक भी कहा जाता है, ठीक है। Making peace with one and waging the war with another, एक के साथ तो हमें शांति बना के रखना है, लेकिन दूसरे के साथ हम लोग युद्ध करें, इसको डबल पॉलिसी के रूप में भी देखा जाता है, जिसको द्वैधी भाव कहा जाता है, ठीक ना।
तो धन्यवाद दोस्तों, ये था कौटिल्य के अर्थशास्त्र और उसके content और उस पर क्या की कॉन्सेप्ट है उस पर एक वीडियो। यह वीडियो आपको कैसा लगा है अपने कमेंट्स के माध्यम से मुझे जरूर बताइएगा। साथ ही साथ आप हमारे इस वीडियो को लाइक कर दें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। धन्यवाद, thank you.